बस एक ही काम करना है, बस कैसे भी करके खत्म कर दूं उसको।
दोस्तों, Bollywood actor Bobby Deol starrer web series Ashram three इन दिनों खूब सुर्खियों में है, जिसे फैंस द्वारा खूब प्यार मिल रहा है और इस सीरीज़ ने जल्दी एक नया रिकॉर्ड हासिल कर लिया है। जी हाँ दोस्तों, इस सीरीज़ ने महज बत्तीस घंटों में ही 100 मिलियन से भी ज़्यादा व्यूज़ हासिल कर लिए हैं। इसके अलावा फैंस आश्रम सीज़न थ्री को देखने के बाद आश्रम सीज़न फोर के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो चुके हैं और अगले सीज़न का बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं। लेकिन इससे पहले आइए ये जानते हैं कि ये वेब सीरीज़ किसी सच्ची घटना पर आधारित है या फिर एक ये काल्पनिक कहानी है। जानने के लिए हमारे साथ वीडियो में अंत तक बने रहें और अगर आप भी आश्रम सीरीज़ को पसंद करते हैं तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें। आश्रम सीरीज़ को देखने के बाद कई बार ऐसा प्रतीत होता है कि इसकी कहानी को बाबा Ram Rahim को देखते हुए लिखा गया है, क्योंकि आश्रम सीरीज़ में Bobby Deol का किरदार भी एक बाबा का है जो जनता के लिए पूजनीय है, लेकिन उसके काले कारनामों की गिनती नहीं है। बता दें कि आश्रम सीजन वन में बाबा निराला की कहानी को ऐसे पेश किया गया है जो न्यूज़ चैनल के माध्यम से हमने बाबा Ram Rahim के बारे में सुनी थी। वेब सीरीज़ में निराला बाबा को अपना एक अलग साम्राज्य चलाते हुए दिखाया गया है, जिसके आगे सरकार भी अपना सिर झुकाती है। इस सीरीज़ की कहानी को काशीपुर जैसे इलाकों में फिल्माया गया है। इसके बावजूद आपको काशीपुर और हरियाणा के बीच कई समानताएं देखने को मिल जाती हैं। सीरीज़ में पम्मी पहलवान बनना चाहती है और उसकी भाषा भी हरियाणवी है। ये पत्रकार वाला सीन भी ये मानने पर मजबूर कर देता है कि ये सच्ची घटना पर आधारित ही वेब सीरीज़ है, मगर मेकर्स के मुताबिक ये काल्पनिक है। बता दें कि इस वेब सीरीज़ में ऐसे कई सारे सीन हैं जिसे लोगों को न्यूज़पेपर या न्यूज़ चैनल के माध्यम से पता चल चुका था, लेकिन मेकर्स ने कहानी के वास्तविक होने से हमेशा इनकार किया है। निर्देशक prakash jha ये मानते हैं कि ये वेब सीरीज़ पूरी काल्पनिक है, इसका किसी भी व्यक्ति से कोई भी संबंध नहीं है। साथ ही सीरीज़ के डिस्क्लेमर के माध्यम से ये बताया गया है कि कहानी के पात्र और घटनाएं पूरी तरह से काल्पनिक है। स्टार्टिंग से ही ये वेब सीरीज़ विवादों में रही है। इस सीरीज़ पर साधु संतों की छवि खराब करने का आरोप भी लग चुका है। कई बार इस सीरीज़ को बैन करने की मांग की जा चुकी है। वैसे दोस्तों, क्या आपके अनुसार ये वेब सीरीज़ काल्पनिक है या एक सच्ची घटना पर आधारित है? आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं और ऐसे ही लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।